Hello friends, welcome back to my channel. This is saswati and I hope you all are doing very well. तो आज है सनी वेदर, देख रहे हैं कितने अच्छे से सूर्य भगवान बिल्कुल खिले खिले से मुस्कुराते हुए निकले हैं। तो आज मैं जो कुछ रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूंगी, तो सबसे पहले मैं ये दिखा रही हूँ क्योंकि आज मैं लंच में dosa बनाने वाली हूँ। तो ये dosa का जो आलू होता है, मसाला होता है, वो मैं बनाई हूँ और इसमें मैं प्याज, लहसुन, थोड़ा सा धनिया पत्ता और आलू डाली हूँ। और यहाँ मेरा कड़क चाय बन रहा है। ये चाय कड़क मैं यूके में पीने के लिए सिर्फ ना, जब भी इंडिया से आती हूँ मैं आ, बहुत सारा चाय पत्ती लेके आती हूँ, क्योंकि यहाँ पे डिप करके पीने वाला चाय पत्ती मिलता है जो मुझे नहीं पसंद है। और यहाँ बन रहा है मेरा राइस, पर ये राइस मेरे लिए बन रहा है। आज मेरे घर में मेरे हस्बैंड और बेटे के लिए अलग खाना बनेगा, तो उसी का तैयारी के लिए यहाँ पे देख रहा है आपको ऑनियन कटा हुआ है थोड़ा सा और थोड़ा सा लहसुन, और इधर थोड़ा सा मैं पराठा भी बना के रख दी हूँ, जबकि इसका यूज़ मुझे नहीं लगता है, है। और यहाँ है जो dosa का मैं आलू बनाई हूँ उसी का ये बैटर। तो इसके लिए जो ये कंसिस्टेंसी होना चाहिए, जो थिकनेस होना चाहिए, वो इस तरह का होना चाहिए। ऐसा हो तो आप इससे इडली, dosa, अप्पम, उत्तपम, इडियप्पम कुछ भी बना सकते हैं। तो जो साउथ इंडियन जितना डिशेस है वो सारी चीज़ें इतना थिकनेस में आप बना सकते हैं, बस आपको पानी मिलाना है। तो अब हाँ, यहाँ ब्रेड आप देख पा रहे हैं, तो वो मैं लंच में बनाऊंगी। अभी मैं जो बना रही हूँ ये आरुष का आज क्रिकेट क्लब है, उसके लिए मैं sandwich बनाऊंगी, जो शायद आप लोगों को थंबनेल में दिख गया होगा। तो इसके लिए मैं जो चीज़ें यूज़ कर रही हूँ वो है कलरफुल चिलीज़, यहाँ पे है कैप्सिकम जो मैं आधा कैप्सिकम यूज़ करूँगी, और एक मैं लेमन हाफ, और ये, ये है एवोकाडो। तो ये है मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पे। और यहाँ पे मैं अनियन और थोड़ा सा बॉइल्ड पोटैटो और कोरिएंडर लीव्स ऐड करूँ। देख हाँ, यहाँ पे है चीज़, सॉरी हाँ ये चीज़ है, चीज़ भी इसमें मैं ऐड करूँगी, लेकिन चीज़ मैं अलग से करूँगी, मतलब जो sandwich है इसमें चीज़ डालूँगी उसके ऊपर से, इसके साथ मिक्स नहीं करूँगी। तो अब मैं स्टार्ट करती हूँ सारे सब्जीज़ को चॉप करना। तो यहाँ हम फाइन चॉप करेंगे, तो आप प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखिए। मैं ना, मुझे इस तरह से आदत है हाथ से ही इस तरह सब्जी को काटने का। आप प्लीज़, अगर आपको आदत नहीं है तो प्लीज़ आप चॉपिंग बोर्ड का यूज़ कीजिए। तो यहाँ मैं पहले, सबसे पहले मैं कैप्सिकम को अच्छे से फाइन चॉप कर लूँगी।
और यहाँ ना मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में लेके सारे सब्ज़ी को काट रही हूँ आपको दिखाने के लिए। बाद में मैं सारे सब्ज़ी को काट लूँगी, चॉप कर लूँगी, क्योंकि अभी अगर मैं करूँ तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। यहाँ मैं बॉयल्ड पोटैटो जो था उसे भी छोटा छोटा स्लाइस करके काट ली, ठीक उसी तरह जैसे चाट में या सैंडविचेस सॉरी सैलड में बनता है। तो ये मैं एक्चुअली अगर बेसिकली सैलड ही बना रही हूँ, मैं अनियन को भी काट ली, देख सकते हैं आप बिल्कुल फाइन चॉप की मैं। अब ये एवोकेडो जो है इसे मैं कुछ इस तरह से काटूंगी। इसे पहले बीच से चीरा लगाऊंगी, फिर दोनों को पकड़ के ऐसे गोल घुमा देना है क्योंकि इसका बीज काफ़ी बड़ा होता है। अब इसका जो इसका बाहर का मैं जो होता है वो निकाल दूंगी। अब इसका अंदर का ना स्पून या नाइफ़ के हेल्प से इसका अंदर का जो पंप होता है उसे मैं निकाल लूँगी। इसी का यही चाहिए और बाहर का मैं हटा दूंगी। अब इसे कुछ इस तरह से कट करना है। मैं और एक बार आप आपको बोलती हूँ कि इस तरह मैं जैसे हाथ में काट रही हूँ इस तरह से प्लीज़ आप ना करें, आप अपने तरीके से कीजिए अगर आपको आदत नहीं है तो। तो सेम इसी तरह से मैं बाकी जितने वेजिटेबल्स हैं मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और जितने भी वेजिटेबल्स हैं इन सबको मैं चॉप कर लूँगी। और थोड़ा सा लेमन है उसे स्क्वैश करूँगी, ये कोरिएंडर लीव्स है इसको भी काट लूँगी फ़ाइन। और तो इस तरह से, और सॉल्ट ऐड करूँगी और थोड़ा सा मैं ऑयल ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मेरा सारा सब जो भी वेजिटेबल्स था, ग्रीन वेजिटेबल्स था, वो सारी चीज़ें मैं काट कूट के रखती हूँ। देखिए इतना ज़्यादा क्वांटिटी में हो गया तो ये कटोरी में मिक्स नहीं होगा। देखिए ये कटोरी जैसा जो हो जाता है ना, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, इसे फेंकने का मन नहीं करता, पर फेंकना तो पड़ता ही है, क्या करूँ मैं। और इसके बीज भी कितने बड़े होते हैं, तो मैंने दो लिया था एवोकाडो, तो ये दो बीज और दो <laughs> दो उसके बाहर के, यहाँ पे मैं एक का फेंक दी थी क्योंकि वो टूट गया था, तो वो है। तो इस तरह से इस कटोरी में तो मिक्स नहीं हो सकता है, तो इसलिए मैं प्लेट में इसे निकाल लूँगी और उसमें मिक्स करूँगी। तो मैं एवोकाडो जो होता है इसमें vitamin A, vitamin K, vitamin C बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, जो आपके स्किन के लिए, आपके आँखों के लिए, आपके बालों के लिए, आपके हार्ट के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। और इतना ही नहीं, आपके जो हॉर्मोन्स जो ऊपर नीचे जाते हैं उसे भी कंट्रोल करता है। आपके, आपको अगर ऑर्थोपेडिक का मतलब हड्डियों का प्रॉब्लम है, घुटने का, तो भी वो काम कर बहुत अच्छा होता है। तो और जितने भी वेजिटेबल्स मैं ली हूँ वो सारे बहुत हेल्दी और न्यूट्रिशियंस होते हैं। तो यहाँ मैं थोड़ा सा ऑयल ऐड करूँगी, पहले मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है, तो मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून जो है ऑयल ऐड कर रही हूँ सिर्फ टेस्ट के लिए, और थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड करूँगी और थोड़ा सा लेमन स्क्वेस करूँगी और कुछ इस तरह से ये सैलड बन के तैयार है। अब मैं इसमें थोड़ा सा हर्ब्स ऐड करूँगी, जबकि पहले ही मैंने थोड़े हर्ब्स उसमें डायरेक्ट जो ग्रीन हर्ब्स होते हैं वो ऐड कर दी हूँ, और फिर भी मैं ये थोड़ा सा करूँगी। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉरी क्या बोलते हैं, गोल मिर्च, तो उसे मैं डालूँगी।
अब ये मिक्स कर दीजिए अच्छा से, mix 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 mix, अच्छे से मिक्स करना है कि कहीं भी सॉल्ट ज़्यादा कम ना हो। हाँ, और जो थोड़ा सा ऑयल भी डाले थे वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए बस। तो ये आपका बहुत हेल्दी न्यूट्रिशियस एक सैलड तैयार है। तो ये सैलड आप राइस के साथ ले सकते हैं, लंच पे ले सकते हैं। इसके साथ थोड़ा सा चिक पीस और जो हरा मूंग होता है उसको भी फुला के आप ले सकते हैं, तो बहुत टेस्टी होता है। एक बात आपको मैं बता दूं कि आप अगर आधा avocado एक दिन में खाते हैं तो पूरे दिन का जितना आपको न्यूट्रिशन चाहिए वो कंप्लीट आपका हो जाता है। यहाँ मैं sandwich बनाऊंगी तो सबसे पहले sandwich के ऊपर मैं इस चीज़ को डालूंगी और फिर जो मैं सैलड बनाई हूँ इसे ऊपर से डालूंगी। और इसे डालते टाइम मैं बिल्कुल कंजूसी नहीं करती हूँ, मैं भरपूर इसे डालती हूँ क्योंकि मुझे एक सेटिस्फैक्शन मिलता है। ये जब मेरे हस्बैंड या बेटा मेरे फैमिली में कोई भी खाए तो मुझे ये सेटिस्फैक्शन मिलता है कि ये खाने के बाद उसे पूरे दिन का जो न्यूट्रिशन चाहिए उसे मिल गया। तो इसीलिए मैं इस तरह से पूरा भरपूर डालूंगी, लेकिन इतना नहीं कि बाहर निकल जाए। इस तरह से आप डाल दीजिए। मैं कोई सॉस यूज़ नहीं करती हूँ। आप अगर सॉस यूज़ करते हैं तो वाइट सॉस या मेयोनीज़ का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके ऊपर मैं इसे लगाऊंगी दूसरा वाला जो ब्रेड है उसे, और थोड़ा सा प्रेशर दे के फिर इसे इस तरह से सेक लेना है गोल्डन ब्राउन करके। तो यहाँ मेरा सारा सैंडविचेस तैयार है। देखिए अंदर का स्टफ़, ये काफ़ी टेस्टी डिलीशियस था। कोई बोल नहीं सकता है कि ये इतना न्यूट्रिशन से भरपूर था, क्या मैं बोलूँ, लेकिन ये बहुत टेस्टी था, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप भी ट्राई कीजिए। यहाँ देखिए आरुष का बैग रखा हुआ है, स्कूल से वो आ गया है और बॉटल उसके अंदर ही है। तो ये बॉटल ना उसे स्कूल से मिला है, तो मुझे काफ़ी अच्छा पसंद आया इसका कलर। तो यहाँ मैं उसका पानी निकाल के जगह पे रख दूँगी। यहाँ पे देखिए आज क्लब है तो ये खेले जा रहा है। यहाँ लाइट जला दिया, उसको शायद पता चल गया है कि मैं वीडियो उसका <laughs> बना रही हूँ, तो वो अपना लाइट जला के अब दिखा रहा है। उसे बहुत अच्छा लगता है कि आप जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूअर्स हैं, मेरा छोटा सा फैमिली में जो मेंबर्स हैं वो आरुष को बहुत प्यार करते हैं, आरुष का नाम हमेशा लेते रहते हैं, तो उसे बहुत अच्छा लगता है। वो, वो सारे आंटीज़ जो भी उन्हें बोलते हैं दीदी, उन सबको thanks बोला है। और यहाँ मैं आरुष का दूध चढ़ा दी हूँ क्योंकि आरुष को मैं अभी लंच में ना सबके लिए dosa बना रही हूँ। तो, तो यहाँ पे dosa का बैटर तैयार कर दी हूँ। ये थोड़ा पानी डाल के मैं और थोड़ा पतला की हूँ क्योंकि dosa के लिए उतना मोटा नहीं लगता है, तो इसीलिए यहाँ पे मुझे ये ऑयल लगेगा, थोड़ा सा मैं वेजिटेबल ऑयल लगेगा। और अनिल के लिए बनेगा मसाला dosa, तो जिसके लिए ये मसाला है, और आरुष के लिए बनेगा चीज़ dosa, तो ये चीज़ रखा हुआ है, पर वो पहले दूध पिएगा तब तक मैं अनिल का dosa बना दूँगी, फिर उसका बनाऊँगी। और ये मेरे लिए है राइस और दाल। <laughs> तो ये है मेरा खाना।
तो यहाँ मैं dosa बनाने के लिए पहले थोड़ा सा ऑयल डालूँगी और इस ऑयल को ना गोल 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 घुमा के पूरे तावा में लगा दूँगी कि कहीं भी आ, मतलब ऐसा ना हो कि चिपक जाए। वैसे तो ये नॉन स्टिक का है तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप लगा दीजिए, क्यों बाई चांस अगर चिपक जाए तो किस लिए रिस्क क्यों लेना है, तो हम ऐसे करेंगे। अब आप इसके ऊपर हाथ रख के थोड़ा सा आँच देख लें कि इसका बहुत ज़्यादा गर्म हो गया हो तभी आ, क्या होता है ना, dosa निकल जाता है। नहीं हो तो आप पानी का छिड़काव भी कर सकते हैं थोड़ा सा। मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझे आदत है, मैं बहुत ज़्यादा dosa बनाती हूँ तो मुझे पता है कितना आँच में करना है। अब मैं इसमें दो आ, जो मेरा चम्मच है गोल वाला, इसे पता नहीं क्या बोलते हैं, इससे मैं डालूँगी और जो खा, ऐसे खाली है उससे मैं ऐसे फील कर दूँगी इससे, और फिर मैं ऐसे गोल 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 घुमाऊँगी। बहुत हल्के हाथ से घुमाना है, नहीं तो ये ना उसी में चिपक जाएगा। जो गोल चम्मच होता है, हाथा होता है, उसके पीछे चिपक जाता है, इसलिए आपको बिल्कुल हल्का हाथ यूज़ करना है इसके लिए। तो बस इतना काफ़ी है। अब ये जब तक ये हल्का सा सेक के ऊपर का लेयर सूख जाता है तब तक मैं आपको दिखाती हूँ। इनका मैं ये सैंडविचेस रेडी कर दी हूँ क्रिकेट क्लब जाने के लिए, क्योंकि वहाँ काफ़ी टाइम लग जाता है। आपको पता है हर वीक ये जाता है ये, और मैं अलग-अलग लंचेस देती हूँ। तो ये देखिए जब ये खाता है ना, खा के आता है, तो यहाँ दो बनाना भी मैं दोनों के लिए दे दी हूँ। और ये आरुष का बस का टिकट है जो है टू पाउंड एटी पेंस, मतलब आ, कुछ तीन सौ रुपये के करीब है। तो आरुष अपना टिकट ले लिया था आते वक्त स्कूल से। और यहाँ dosa देखिए पक के तैयार है। मैं थोड़ा सा ऊपर से ऑयल का छिड़काव करूँगी, हाँ, और साइड से भी दे दूँगी कि ये निकलने में दिक्कत ना करे। पहला dosa थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है निकालना, वैसे तो निकल जाता है लेकिन फिर भी मैं रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ। अब देखिए ये कितना स्मूथली, और इस तरह जब dosa निकलता है ना तो आ, बहुत अच्छा लगता है। तो एक जो खाना बनाता है वही उसी को पता है कि क्या खुशी मिलता है। तो ये हो गया। मैं दूसरा साइड दिखाने के लिए सिर्फ पलटी हूँ, नहीं तो इसे पलटना नहीं है, आपको उसी साइड में आलू डाल देना है। सॉरी, यहाँ पे थोड़ा सा धुआँ सा हो रहा है, धुंधला सा हो रहा है, मैं क्लियर करती हूँ। जी हाँ, अब यहाँ पे आपको पोटैटो डालना है और इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो ये मेरा dosa ना छोटा-छोटा dosa हो रहा है, घरेलू dosa, तो इसीलिए ये दो फोल्ड मैं करूँगी नहीं, बस एक फोल्ड करके ही मैं दे दूँगी उन्हें। तो इस तरह से बन रहा था dosa और ये काफ़ी टेस्टी था, फ्लेवर, टेस्ट, हर चीज़ बिल्कुल dosa जैसा था, बहुत अच्छा था, सुपर डिलीशियस। और यहाँ पे बन रहा है दूसरा dosa. तो जब एक हाथ में कैमरा हो ना तो पता नहीं चलता है कि <laughs> आप कहाँ मार रहे हैं, तो ये बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। आप कितने भी अच्छे कुक हैं तो आपका खाना में थोड़ा तो गड़बड़ हो जाता है। देखिए मैं निकाल नहीं पा रही हूँ, जबकि ये बहुत ईजी है निकालना, क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है तो मेरा ध्यान भटक रहा है, तो इसीलिए वैसे ये निकल गया। तो मैं आपको यहाँ तीन तरह का dosa दिखा रही हूँ। पहला तो हो गया आलू वाला मसाला dosa. इसके बाद मैं चीज़ डाल के सिंपल चीज़ dosa बनाऊँगी, जो बिल्कुल एकदम छोटे बच्चे भी खा सकते हैं। आरुष का ये फेवरेट है बचपन से ही, तो इसीलिए मैं बस चीज़ को ऐड करूँगी, इसके ऊपर ब्लैक सॉल्ट और ब्लैक पेपर डालूँगी, that's it.
बस आरुष को इतना ही पसंद है तो मैं इतना ही करूँगी यहाँ पे। और चीज़ जब मेल्ट होता है ना काफ़ी टेस्टी लगता है। मैं ये चीज़ स्लाइस ऐड कर रही हूँ और एक एक ही स्लाइस ऐड कर रही हूँ एक dosa के लिए। मुझे लग रहा है कि उतना काफ़ी है। आ, आपको अगर दो लगे तो आप दो डाल सकते हैं। तो इस तरह का dosa बन के तैयार हो जाता है और ये काफ़ी टेस्टी होता है, काफ़ी टेस्टी होता है। मुझे तो चीज़ dosa बहुत पसंद है। ये देखिए अंदर किस तरह से चीज़ है, देखिए ये मेल्ट हो जाता है तो चारों तरफ फैल जाता है। और हाँ, चीज़ में गुड फैट होता है तो ये आपको नुकसान नहीं करता है, ये काफ़ी अच्छा होता है हेल्थ के लिए। कैसा बना आरुष?
गजब।
हम्म, कैसा बना है?
गजब गजब।
तो जब आप वेजिटेरियन होते हैं और फॉरेन कंट्रीज़ में रहते हैं तो आपको घर में ही कुछ इस तरह के अलग-अलग अच्छा-अच्छा चीज़ बनाना पड़ता है, क्योंकि हम बाहर नहीं खाते। वैसे तो यहाँ यूके में हम बाहर बिल्कुल नहीं खाते क्योंकि यहाँ नॉनवेज काफ़ी ज़्यादा बनता है। लेकिन हाँ, इंडिया में भी जब हम कोलकाता में थे तो हम भी वहाँ पे भी बाहर बहुत ज़्यादा नहीं खाते थे। अगर कुछ मतलब वेजिटेरियन रेस्टोरेंट या वगैरह नहीं दिखता था तो। तो ये जो dosa मैं बनाई लास्ट वन, ये है चीज़ पोटैटो dosa. तो इसके बाद मेरा इसी तरह से दिन पूरा कट गया शाम को। और देखिए आपको मैं वेदर दिखा रही हूँ खिड़की खोल के, देखिए किस तरह का वेदर है अभी। तो फिर इसके साथ ही देखिए बारिश हो रहा है और ये लोग का क्लब कैंसिल हो गया, ये दोनों घर में ही हैं। अब sandwich वो रात को खा लेंगे, मुझे डिनर कुछ नहीं बनाना होगा। तो इसके साथ मैं आज का ब्लॉग यहीं एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोग को ब्लॉग अच्छा लगा हो। फिर मिलते हैं नए ब्लॉग में। Bye bye.